जय माता रानी दोस्तों, Neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत है। माँ जगदम्बा के नाम का जयकारा लगाएं, आपकी सभी इच्छाएं अवश्य पूरी होंगी। 10 जून 2021 की तारीख ज्येष्ठ मास के guruwar के दिन Amavsya तिथि में सूर्य ग्रहण आने वाला है। यह सूर्य ग्रहण भारत में कितने बजे से लेके कितने बजे तक रहेगा, सूर्य ग्रहण का भारत में क्या समय है, इस सूर्य ग्रहण का भारत में क्या असर पड़ेगा, सूर्य ग्रहण का आप सभी के ऊपर क्या असर पड़ने वाला है, यानी आपकी राशियों का क्या हाल होने वाला है, आज इस वीडियो में सभी जानकारी आपको विस्तार के साथ बताने वाली हूँ। मैं एस्ट्रोलॉजर Neeta Vikram हूँ। आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं यदि आपको पेड कंसल्टेशन चाहिए तो। इसके अलावा मैं आपको वीडियो बना के कई सारी जानकारी और उपाय देती हूँ जिससे कि आप अपने जीवन में तरक्की कर पाएँ। मैं कई सारे वेद पुराणों का अभ्यास भी करती हूँ जिससे कि आपके लिए छोटे-छोटे उपाय बता पाऊँ। दोस्तों, 10 जून 2021 की तारीख को सूर्य ग्रहण का भारत में समय बता देती हूँ। भारत में दोपहर में एक बज के बयालीस मिनट से लेके छः बज के इकतालीस मिनट तक पाँच घंटे का यह सूर्य ग्रहण का समय है। अब हम जानते हैं यह सूर्य ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा। सबसे पहले आपको भारत के विषय में बता दूं तो भारत में यह सूर्य ग्रहण बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा। ये सूर्य ग्रहण पृथ्वी के उत्तरी भाग में दिखाई देगा। उत्तर अमेरिका के उत्तरी भाग, यूरोप, एशिया में, उत्तर कनाडा में, ग्रीनलैंड और रूस में यह पूर्ण रूप से सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। इस सूर्य ग्रहण में सूर्य 97% ढक जाएगा, जिसके कारण इन जगहों पे कंगन की आकृति का कंकणाकृति सूर्य ग्रहण होगा। परंतु यह सूर्य ग्रहण केवल 90% है, इसलिए इसे आंशिक सूर्य ग्रहण बताया गया है। इसे कंगन वाला सूर्य ग्रहण नहीं बोला जा सकता क्योंकि यहाँ सूर्य पूर्ण रूप से नहीं छिप रहा है। अब दोस्तों भारत के विषय में आपको बता दूं, क्योंकि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा तो इस ग्रहण का कोई भी सूतक भारत में मान्य नहीं है। परंतु जब हम वेदों पुराणों की बात करते हैं तो सर्वार्थ चिंतामणि और ऐसी कई पुस्तकें हैं जिससे हमें पता पड़ता है सूर्य ग्रहण यदि आपके क्षेत्र में ना दिखाई दे तो भी इसका आपके जीवन पे, आपकी कुंडली और आपकी राशियों पे असर पड़ता है। जहाँ सूर्य ग्रहण दिखाई देता है वहाँ यह असर 100% तक पड़ता है और जब यह सूर्य ग्रहण आपके शहर और आपकी जगह पे नहीं दिखाई देता तो इसका मध्यम असर 40 से लेके 50% तक आपके जीवन पे पड़ता है।
दोस्तों, अगर हम बात करें सूर्य ग्रहण किस राशि में हो रहा है, तो यह वृषभ राशि में हो रहा है। इस दिन पे वृषभ राशि में सूर्य, चंद्रमा, बुध और राहु ये चारों ग्रह एक साथ रहेंगे। वृषभ राशि कालपुरुष कुंडली की दूसरे नंबर की राशि होती है, जो कालपुरुष का मुख बताया जाता है। तो दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण के कारण कई सारी ऐसी दिक्कतें होंगी जो भोजन से संबंधित होंगी। भोजन की वस्तुओं का अभाव होगा। हो सकता है अनावश्यक बारिश हो जाने के कारण या भौगोलिक स्थिति में कुछ बदलाव होने के कारण धन का या फिर भोजन का संकट पैदा हो जाए। क्योंकि दोस्तों यह सूर्य ग्रहण है, सूर्य सत्ता का प्रतीक है, तो गवर्नमेंट में भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती दिखाई दे रही हैं। और दोस्तों यह प्रॉब्लम बुध यानी मरकरी के कारण होगी। बुध हमारा मीडिया है, इंटरनेट है, सोशल मीडिया है या फिर पत्रकारिता का जो हमारा आ, माध्यम है उसको भी बुध ग्रह दर्शाता है। इसके अलावा कोई पेपर, डॉक्यूमेंट जिसके लीक हो जाने के कारण यह परेशानियां हो सकती हैं। इसके अलावा आपको अपने घर और कुटुंब को लेके भी इस समय पे लगेगा कि थोड़ी अस्थिरता की स्थिति है। जैसे सभी देश विदेश के लोग अपने अपने शहरों को लेके या अपने देशों को लेके इस प्रकार की नीति बनाएंगे जिससे कि वो अपने लोगों को बचा पाएँ। कुटुंब के बारे में इस समय पे ज़्यादा ध्यान रखा जाएगा। बैंक और फाइनेंस सेक्टर में भी आपको थोड़ी हलचल दिखाई दे सकती है, क्योंकि हमारा द्वितीय भाव बैंकिंग दर्शाता है। बैंकिंग से जुड़े हुए हो सकता है कोई ऐसे नियम आए जिससे कि आपको लगे आर्थिक स्थिति में कुछ ऊपर नीचे हो रहा है। जो लोग स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं उन्हें इस समय पे थोड़ा सा सजग होकर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि स्टॉक मार्केट एक करेक्शन के दौर से गुजरेगा जिसमें कुछ मंदी दिखाई देगी। इस समय पे दोस्तों आप सभी को बहुत सजग रहना है, क्योंकि सूर्य ग्रहण हो रहा है और कोरोना अभी तक पूरी तरह से गया नहीं है। हो सकता है कोरोना की जो तीसरी लहर है उसकी शुरुआत हो और फिर से जनधन और लोगों की हानि होना शुरू हो जाए। कई शहरों में, देश विदेशों में भी लॉकडाउन लग सकता है, इसलिए आपको सुरक्षित स्थानों पर रहने की चेतावनी दी जा रही है। सूर्य ग्रहण एक भौगोलिक घटना होने के साथ साथ ये हमारे ग्रह, नक्षत्र, उपनक्षत्रों पे भी अपना प्रभाव डालती है। जैसा कि मैंने आपको बताया, सूर्य ग्रहण वृषभ राशि में हो रहा है और यह मृगशिरा नक्षत्र में हो रहा है। मृगशिरा नक्षत्र में होने के कारण इस समय पे पत्रकार, मीडिया जगत, इंटरटेनमेंट, खान पान की वस्तुओं पे इसका गहरा प्रभाव पड़ेगा। प्राकृतिक आपदाएं जैसे कि बहुत अधिक बारिश होना, अतिवृष्टि, तूफान इत्यादि इस प्रकार की संभावनाएं बन रही हैं। तो आप सबको सजग होने की बहुत ज़रूरत है। गवर्नमेंट में भी बहुत ज़्यादा हलचल रहने वाली है। तो दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं कि इस सूर्य ग्रहण के साथ साथ 10 जून 2021 को और कौन सी विशेष चीज़ें हैं। इस दिन पे शनि जयंती है और बट Amavsya का व्रत है। जो स्त्रियां भी बट Amavsya पूजन करती हैं, व्रत करती हैं, वो सूर्य ग्रहण शुरू होने से पहले यानी एक बज के बयालीस मिनट से पहले बट अमावस का व्रत करें, पूजन कर लें। और इस दिन पे शनि जयंती है तो जो लोग भी शनिदेव का पूजन इत्यादि करते हैं वो भी सुबह के समय जल्दी उठ के सूर्य पूजन और शनि पूजन दोनों ही कर लें। दोस्तों, इस दिन पे एक विशेष कार्य आप सभी को करना है। जैसा कि हमेशा जब भी सूर्य ग्रहण होता है, तुलसी के पत्ते या घास जिसे हम दूबा बोलते हैं, उसे घर के पूजा मंदिर, खाने पीने की वस्तुओं में, धन इत्यादि में रखा जाता है। तो ये आप कर सकते हैं। जब सूर्य ग्रहण का समय शुरू होगा उस समय पे दान, जप और हवन इत्यादि करने से महत्वपूर्ण फलों की प्राप्ति होगी। सूर्य ग्रहण की समाप्ति पे स्नान करके अपने पूरे घर में गंगा जल डालकर शुद्धि करें। और यह guruwar का दिन है तो जो आप जल डालें उसमें एक चुटकी हल्दी ज़रूर डाल लें। अपने घर के मेन डोर के बाहर इस जल को छिड़कें और साथ ही साथ घर में भी थोड़ा इसका छिड़काव शाम के समय करें। इस दिन पे आप भोजन इत्यादि कर सकते हैं क्योंकि ग्रहण का कोई सूतक नहीं है। इस प्रकार से आप कर सकते हैं। जिन लोगों के व्रत हैं वो पूजा पाठ भी कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं आपके ऊपर इस सूर्य ग्रहण का क्या असर पड़ने वाला है। तो विशेष तौर पे दोस्तों तीन राशियों पे ये बहुत नकारात्मक प्रभाव डाल रहा है। तो मेष, मकर और मीन राशि के लोगों को सबसे ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। अब मैं आप सभी की राशियां बता के आपको कुछ उपाय बताने वाली हूं, तो इस समय पे आप ध्यान दें। यदि आपको किसी प्रकार की परेशानी महसूस हो, सूर्य उपासना ज़रूर करें, सूर्य देव को नियमित अर्घ दें, पूजन अर्चन करें। दोस्तों हमेशा जब भी सूर्य ग्रहण होता है, ये वर्ष में दो बार होता है। जैसे सूर्य हर महीने अपनी राशि बदलता है और अभी राहु और केतु अपनी अपनी राशियों में हैं। राहु वृषभ राशि में है और केतु वृश्चिक राशि में है। तो अभी यह सूर्य ग्रहण वृषभ राशि में हुआ है। साल के अंत में यह सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में होगा। तो हर वर्ष ही दोस्तों इस प्रकार से यह ग्रहण पड़ते हैं। अब हम बात करते हैं मेष राशि के लोगों के लिए। मेष राशि के लोगों को अपने संतान पक्ष को लेके थोड़ा सावधानी बरतनी है, अपनी वाणी पे नियंत्रण रखना है, वाद विवादों में नहीं पड़ना है।
धन की हानि की हानि होने की थोड़ी संभावना है। मानसिक तौर पे भी आपको नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। हो सकता है इस समय में आपको पेट संबंधी किसी रोग का सामना करना पड़े। इन सभी तकलीफों से बचने के लिए जब सूर्य ग्रहण हो जाए उसके पश्चात स्नान करें और सूर्य देव का जप करें, दान इत्यादि ज़रूर करें। नियमित सूर्य आराधना करने से भी आपको इन सभी चीज़ों में थोड़ा आराम ज़रूर मिलेगा। वृषभ राशि के लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण अच्छा है। नौकरी व्यवसाय में आपको विशेष फायदा होने के चांसेस हैं। सेहत पे भी अच्छा असर पड़ेगा। आप लोगों का आत्मविश्वास पहले से अधिक बढ़ेगा। आर्थिक रूप से भी आपको यह समय फायदा देता हुआ दिख रहा है। आप सभी को अपने घर में सूर्य भगवान का जप तप जरूर करना है। मिथुन राशि के लोगों को संबंधों को लेके थोड़ा सा अनुशासित होने की ज़रूरत है। अचानक धन के लाभ की संभावना बन रही है। जीवन में आपको हो सकता है थोड़ी परेशानी लगे अपने रिश्तों को निभाने के लिए छोटे भाई बहनों के साथ अच्छा व्यवहार ज़रूर करें। सफलता आपके रास्ते में आपको मिलती हुई दिखाई दे रही है, परंतु स्वास्थ्य का भरपूर ध्यान रखना है। आप सभी को महामृत्युंजय मंत्र का जाप करना है यदि स्वास्थ्य संबंधी कोई दिक्कत पता पड़े तो। कर्क राशि के लोगों को अपने वर्क प्लेस पे या काम करने की जगह पे विरोध का सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है आपको कोई नुकसान भी हो जाए, परंतु इस बीच में आपके ऑफिस में या आपको कोई ऐसी डील मिलती हुई दिखाई दे रही है जिससे आपको धन का फायदा हो। बहुत समय से यदि आपके कोई रुके हुए काम थे तो सूर्य ग्रहण क्योंकि आपके कर्म स्थान में हो रहा है तो आपको यह कामों में आगे बढ़ने की या आगे की तरफ तरक्की प्राप्त होने की कोई संभावना बन रही है। आपको लक्ष्मी जी से प्रार्थना करनी है और कुबेर यंत्र की पूजा करनी है। क्योंकि दोस्तों सूर्य ग्रहण है तो सिंह राशि के लोगों पर इसका काफ़ी प्रभाव पड़ने वाला है। सिंह राशि के लोग धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे। आगे आने वाले समय में यदि आप अपनी मानसिक स्थिति को अच्छा रखते हैं तो आपको लाभ हो सकता है। आपकी सेहत भी इस समय पे अच्छी रहेगी। तो ओवरऑल आप सूर्य का पूजन प्रतिदिन करें, सूर्य के मंत्र का जाप करें, इससे आपको फायदा होगा। कन्या राशि के लोगों के लिए ये एक अच्छा समय है। इस समय पे पर आपको किसी को उधार नहीं देना है। आपके पास धन की स्थिति अच्छी बनी हुई है। यदि आप किसी को उधार दे देंगे तो हो सकता है आपका पैसा वापस ना आए। नौकरी करते समय सावधानी बरतें। हो सकता है आपका स्थानांतरण या आपका ट्रांसफ़र हो जाए। आपको प्रतिदिन गायत्री मंत्र से श्री सूर्यदेव का पूजन करना है। तुला राशि के लोगों के लिए विदेश में कोई भी कार्य आप जो कर रहे हैं उसमें फ़ायदा होता दिखाई दे रहा है।
इस सूर्य ग्रहण में दान करने से और मानसिक तनाव को दूर करने से यदि आप सकारात्मक रहेंगे तो आपको लाभ होगा और आपके जो कार्य नहीं बन रहे थे वो भी बनने लगेंगे। आपके घर के लोगों की सेहत का भी आपको ध्यान देना है। आपको इस समय पे दही का दान करना चाहिए और लोगों को दही खिलाना चाहिए। वृश्चिक राशि के लोगों को अचानक से कोई प्रॉफिट होता हुआ, इनहेरिटेंस मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, वृश्चिक राशि के लोगों को अपने पार्टनर के साथ बहुत ही सोच समझ के व्यवहार करना है। नेगेटिविटी को दूर करके अपने घर में पॉजिटिव एटमॉस्फेयर बना के रखना है। स्पेशली आपको अपने स्पाउस और पार्टनर के साथ झगड़ा नहीं करना है। इस समय पे आप अपने ग्रहों को बल देने के लिए जलेबी का ध्यान दान करें, हनुमान जी का पूजन अर्चन करें, उससे आपको थोड़ा फायदा होगा। धनु राशि के लोगों को धन का निवेश करने में बहुत सोच समझ के करना है, पर इससे आपको फ़ायदा हो सकता है। धर्म में, करियर में, बीमारी में इस समय पे आपको ध्यान देना है। आपको हर प्रकार के संकटों से बचने के लिए संकटनाशक गणेश जी का ध्यान पूजन करना है। ग्यारह दीपक लगा के गणेश भगवान का पूजन करने से आपके जीवन की कई परेशानियां दूर होंगी। मकर राशि के लोगों को धन की हानि के संकेत मिल रहे हैं, पर आप अपना आत्मविश्वास बना के रखेंगे और लोगों के साथ बेहतर संबंध बनाएंगे तो इससे आपके कार्य ज़रूर बनते जाएंगे। सूर्य देव को प्रतिदिन जल दें, सूर्य के मंत्रों का जाप करें, जिससे कि आपके कार्यों में गति आए। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि के लोगों के लिए। आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना है, दान करना है, बड़े भाई की सलाह ज़रूर माननी है, जिससे कि आपको फ़ायदा हो सकता है। आर्थिक मामलों में खुद कोई निर्णय मत लीजिए। दही का दान करें, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। मीन राशि के लोगों के लिए भी ये समय थोड़ा ध्यान रख के चलने वाला है। अपनी सेहत पे, अपने व्यापार पे, अपने निवेश में हर जगह सोच समझ के निर्णय लें। हो सकता है आने वाले समय में आपको कोई नुकसान हो जाए। शहद का दान करें और प्रतिदिन सूर्यदेव का पूजन अर्चन ज़रूर करें। इस प्रकार से दोस्तों, आने वाले सूर्य ग्रहण से संबंधित सभी बातें मैंने आपको आज विस्तार से बताई हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगली बार एक नया वीडियो लेके आपसे जल्दी ही मिलूंगी। जय माता रानी। आप सब अपना ख्याल रखें और सदैव प्रसन्न रहें।